नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बेटा Class 8 की इंग्लिश की वर्कशीट हम करने जा रहे हैं, वर्कशीट नंबर 38 22 फरवरी की। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी और आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। लेसन है आर्टिकल का, a an and the. Articles, article एक वर्ड होता है that comes before a noun, जैसे the boy a B an apple, तो बॉय से पहले आ गया, बी से पहले आ गया और एप्पल से पहले आ गया। A and an has the have the same meaning. A and N are indefinite articles. A और एन को हम क्या कहते हैं? इनडेफिनेट आर्टिकल्स कहते हैं। डिपेंड करता है ए एन की जो बिगिनिंग होगी नेक्स्ट वर्ड की, उसमें कौन सा साउंड है। अगर कॉन्सोनेंट का साउंड है तो ए आएगा, और वोवेल है यानी कि ए ई आई ओ यू है तो एन आएगा, जैसे A E I O U A N. और उसके अलावा कॉन्सोनेंट है B C D F L T first word में तो ए। लेकिन ध्यान रखिएगा साउंड के ऊपर बात है, तो कई बार जैसे आवर, आवर में साउंड जो होती है एच साइलेंट होता है तो ओ की ही आती है, और यूनिवर्सिटी में साउंड you की आती है, यूनिवर्सिटी, तो ओ और जो यू है यू वाई, ये ए ई आई ओ यू, तो ये जो है ना, ये इसमें हम कई बार गड़बड़ कर जाते हैं कि आवर में जो है a house but an hour, ये हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि आवर में हाउस है तो वो तो ठीक है, लेकिन आवर में एन आएगा, और ऐसे यूनिवर्सिटी में एन अंकल बट यूनिवर्सिटी में ए आ जाएगा, क्योंकि बिगिनिंग साउंड उसकी कॉन्सोनेंट जैसी है, वोवल जैसी नहीं है। ये ध्यान रखिएगा, ए और एन का रूल सभी पर लगेगा, चाहे कोई भी एडजेक्टिव या एडवर्ब हो। जैसे देखिए usage, used before beginning words beginning with a consonant sound. जब कोई भी चीज़ कॉन्सोनेंट साउंड से पहले हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे ए मैन, ए लैम्प और a cat. Use before words that begin with a vowel sound, an apple, an eraser, an umbrella. A chair, a school, a lion, a bat, a man, a woman, consonant से पहले ए, और an elevator, an egg, an elephant, an oven, an ear, an avocado के से पहले आएगा एन। ठीक है, तो ये अपने को ध्यान रखना होगा, एन एवोकेडो। अब यहाँ पे आपको फिल इन द ब्लैंक भरने हैं, तो देयर इज अ, तो देखो ग्रीन है तो ए आएगा, वोवेल नहीं है। शी इज रीडिंग, ओ है तो an old comic. They have got, I है तो an idea. He is drinking a cup of tea. The girl is a pilot. Delhi has, a आएगा तो an airport. This is an expensive bike, expensive E. Look there is a bird flying. My father is honest. अब देखिए यहाँ पर एच साइलेंट हो गया तो सीधी सी बात है कि यहाँ पर क्या आएगा, एन आएगा। My friend likes to be an astronaut. तो इसी के साथ ही आर्टिकल वाली स्टेटमेंट हमने सारी पूरी कर ली है बच्चों। Tick the correct answer and cross the wrong answer. आपको करेक्ट को टिक करना है और रॉन्ग को गलत बताना है। तो my father is a honest, my mother is a honest woman and my mother is an honest woman और ए ऑनेस्ट वुमेन में से आपको एक बताना है। तो ऑनेस्ट जो है उसमें ओ ही आता है पहले, एच साइलेंट हो जाता है, तो वहाँ पे एन आएगा, यानी कि ये सही हो जाएगा और ये गलत हो जाएगा। Can you please bring me an glass of water, तो भाई ग्लास में तो ए आएगा, एन नहीं आएगा, तो ये स्टेटमेंट गलत है। She is a dentist, she is a dentist, तो ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि डी है जो कि एक वोवेल नहीं है। Please hand me a book, कि मुझे एक किताब दें, ठीक है। Sonia will bring a small gift to Pooja's party, ये भी सही है। I read an interesting story yesterday, मैंने एक कल एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी पढ़ी, इंटरेस्टिंग, ठीक है। I need a umbrella as it is raining, जी नहीं, एन अम्ब्रेला आएगा क्योंकि यू था। तो बच्चों इसी के साथ ये वर्कशीट समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो हमें सपोर्ट करते रहें। Thank you so much for watching the video.